लें जनाब, इस एक लेक्चर के अंदर transfer learning in python आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ। थोड़ा सा मेरा साथ दीजिएगा because I will ask many question in this lectures many questions in this lecture, ताकि आप भी समझें और transfer learning को यूज़ करके किसी भी किस्म की image classification के टास्क को चुटकियों में कर लें। Let's begin that. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे नंबर टेन पे जाके आपने, जिसका गिटहब का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, जाने के बाद नंबर टू में transfer learning and fine tuning पे आपने क्लिक करना है। Fine tuning and transfer learning पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके से एक नोटबुक ओपन हो जाएगी जो TensorFlow की तरफ से बनाई गई नोटबुक है। हम आज इस पे काम करेंगे और इस नोटबुक को मैं दोबारा से एक नए नाम से सेव कर लेता हूँ जिसमें हम प्रैक्टिस के तौर पे इसे यूज़ करने वाले हैं, transfer learning in class. ठीक है, तो दोनों आपके पास सेव होंगी और आपको ये दोनों नोटबुक्स जो हैं वो मिल जाएंगे। Let's begin that. Transfer learning क्या होती है कि हमने दुनिया में जो ट्रेन किए मॉडल है उनको उठाना है, ट्रेन करना है, फाइन ट्यून करना है और एक्यूरेसी को बढ़ाना है। ये हमारा मकसद है। Let's begin. अभी पिछले लेक्चर के अंदर जितना कुछ हमने किया वही काम है। यहाँ से हमने TensorFlow को एक्टिवेट कर लिया, बाकी लाइब्रेरीज को एक्टिवेट कर लिया, ऑपरेटिंग सिस्टम वाली को भी, एंड वार्निंग्स हमने रोक दी। हम डेटा को डाउनलोड करेंगे एग्जैक्टली उसी मेथड के थ्रू जो हमारे पास था। अभी जो डेटा है हमारे पास कैट्स एंड डॉग्स का डेटा है, फिल्टर्ड डेटा है हमारे पास कैट्स एंड डॉग्स का, और इस कैट्स एंड डॉग्स के डेटा को हम सेव कर रहे हैं ट्रेनिंग डायरेक्टरी के अंदर जिसका नाम है train data set. Batch size हमने इसका थर्टी टू रख दिया, इमेज साइज एक सौ साठ बाई एक सौ साठ हमने रखना है, एंड वैलिडेशन डायरेक्टरी भी हमने बना लिया और ट्रेनिंग डायरेक्टरी भी हमने बना लिया। तो मैं इसको रन करता हूँ। This will download the data, और ये डेटा थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगा because this data is little bit bigger than the previous data जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। और फिर इस डेटा के बारे में हम देखेंगे कि ये कौन कौन सी चीज़ें इस डेटा सेट के अंदर शामिल है। आपके पास अगर ये तीर इस तरीके से जाता हुआ दिखाई दे तो समझ लें कि ये बेसिकली डेटा सेट डाउनलोड हो रहा है। अब हमारे पास दो हज़ार इमेजेस हैं और दो क्लासेस हैं। बाइनरी क्लास क्लासिफिकेशन हम यहाँ पे प्रॉब्लम को कर रहे हैं, बाइनरी क्लास क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम को, या दो क्लासेस को हम करेंगे। दो क्लास में कौन सी हैं? कैट्स हैं, एक डॉग्स हैं। यानी कि हमारे पास जो तस्वीरें हैं वो कैट्स की हैं, डॉग्स की हैं, बिल्लियों की और कुत्तों की तस्वीरें। हम इन तस्वीरों में से machine learning मॉडल को ट्रेन करके ये समझाने की कोशिश करेंगे कि भाई बता कौन सा कुत्ता है, कौन सी बिल्ली है इन दोनों में से। ठीक है, सो बिल्ली या बिल्ला, whatever, cats versus dogs. अब हम इस पर काम करते हैं जनाब। डेटा लोड हो गया। यहाँ पे validation data set validation directory के अंदर हमने ले आना है। तो हमारे पास हज़ार जो फाइल्स हैं दो क्लासेस की वो वैलिडेशन डेटा सेट के अंदर है। ठीक है, और जो हमारे पास ट्रेनिंग डेटा सेट है बेसिकली वो हमारे पास दो हज़ार इमेजेस का है। ठीक है, अब वैलिडेशन और ट्रेनिंग डेटा सेट दोनों का पता चल गया।
क्लास और उनको हम प्रिंट करके यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इमेजेस आ गई, ये कैट की है, ये भी कैट्स हैं, ये डॉग्स हैं, डॉग्स हैं, डॉग्स हैं, कैट्स हैं, कैट्स हैं, डॉग्स हैं, कैट्स हैं। तो हमने क्या किया है, बेसिकली लेबल डेटा को machine learning मॉडल को दिया ट्रेनिंग के लिए, और वैलिडेशन डेटा सेट पे ऊपर हम काम चेक करेंगे कि वो मॉडल काम कर भी रहे हैं कि नहीं। क्लियर हो गया यहाँ तक? ओके। अब यहाँ पे वैलिडेशन के बैचेस हमने बना लिए, ठीक है। और ये काम हमने क्यों किया? अब हमारे पास ओरिजिनल डेटा सेट में टेस्ट डेटा सेट नहीं था, so we can create one. To do so to do so determine how many batches of the data are available in the validation using this thing, then move twenty percent of them as a test data set. तो हम वैलिडेशन के अलावा टेस्ट डेटा सेट भी खुद जनरेट कर रहे हैं, which is kind of twenty percent of the validation data, ठीक है। तो हमारे पास तीन किस्म का डेटा होगा, ट्रेनिंग और वैलिडेशन। यानी कि ट्रेनिंग के दौरान दौरान ज़बरदस्त, ये तो सेलिब्रेशन स्टार्ट होगी, मुझे तो इस रिएक्शन का ही नहीं पता था। सो, ट्रेनिंग के दौरान दौरान जब आप काम कर रहे होंगे तो वैलिडेशन डेटा सेट भी आपका काम करेगा। सो, इस तरीके से आपके पास तीन डेटा सेट बन गए, training, testing and validation. Training और वैलिडेशन इकट्ठे यूज़ होंगे, ये दोनों, ये गलत उंगलियां ना खड़ी हो जाएं, ये ट्रेनिंग और टेस्टिंग, फिर हम वैलिडेशन, ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन, फिर हम टेस्टिंग को यूज़ करेंगे। सो, हमारे पास ये इस तरीके से डेटा सेट बन गया। मैं इसको प्रिंट करता हूँ। Number of validation batches are twenty six and number of test batches are six. हमारे बैच का साइज कितना है, that is defined in the beginning, thirty two batch sizes. तो thirty two multiplied by twenty six is number of validation batches and thirty two divided by six is number of test batches, ठीक है। बैचेस का मतलब है कि एक ग्रुप में जितनी तस्वीरें हैं उनको छः के साथ मल्टीप्लाई करना। ये स्क्रीन आपके सामने कुछ इस तरीके से मैंने आपको दिखाई है। तो हमने यहाँ पे training, testing, validation data set बना लिए। मैं बल्कि ऊपर वाली सारी को दोबारा रन करता हूँ because कुछ गड़बड़ हो गई थी। छब्बीस और छः यहाँ पे हमारे पास सेव हो गए। अब हमने वही काम किया, बफर साइज कर लिया, प्री फेच कर लिया डेटा को जो हमने पहले भी किया था। कैश यहाँ पे यूज़ नहीं किया, प्री फेच कर लिया, that's enough for now. Let's see, हमने यहाँ पे प्री फेच यूज़ किया और हमने इमेजेस को लोड भी करके प्री फेच कर लिया। आप कैश भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, जो हमने पिछले डेटा सेट के अंदर भी किया था, और इससे आपकी स्पीड तेज़ हो सकती है। लेकिन यहाँ पे हमने सिर्फ ऑटो ट्यून को प्री फेच कर लिया डेटा को। यहाँ पे हमने ऑगमेंटेशन की हॉरिजॉन्टल एंड जो हमारे पास रैंडम रोटेशन है पॉइंट टू की, तो ये हमारे पास डेटा ऑगमेंटेशन का एक लेयर हमने बना ली। अब हमने क्या किया, हमने जो भी हमारी इमेजेस हैं उनको यहाँ पे प्रिंट किया और ये देखने के लिए जो हमारे पास इमेजेस डेटा ऑगमेंटेशन के बाद आएंगी वो कैसी आएंगी। सो ये ओरिजिनल इमेज है, ये राइट साइड पे होगी रोटेट, ये लेफ्ट साइड पे होगी। तो हमारे पास तीन इमेजेस होंगी सेम चीज़ की। इसी तरीके से ये भी, इसी तरीके से ये भी। सो टोटल तीन तीन छः तीन नौ इमेजेस एक तस्वीर से हमने बना ली। एक तस्वीर से नौ इमेजेस हमारी बन गई हैं, ठीक है। अब नौ इमेजेस को हमने ज़ाहिर बात है एक तरीके से हमने रीस्केल करना है। अब यहाँ पे बारी आती है कि कौन सा हमने मॉडल यूज़ करना है। So basically we will actually apply a model called mobile net version two. कल इसके बारे में बात हुई थी कि मोबाइल नेट वर्जन टू एक प्री ट्रेंड मॉडल है जो TensorFlow के अंदर अवेलेबल है, और ये मॉडल इतना डाइवर्स मॉडल है which is trained on big data set, और जो आपको कुछ भी इमेज का एनालाइज करके दे देगा। ये आपकी असाइनमेंट भी थी कि किस तरीके से transfer learning के अंदर आप प्री ट्रेंड मॉडल्स को यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे ये मॉडल क्या एक्सपेक्ट करता है, pixel value from minus one to one. तो इसका मतलब है हमें मॉडल को बेसिकली नॉर्मलाइज्ड या स्केल इमेजेस देनी होंगी। तो हम ज़ीरो से दो पचपन दो सौ पचपन के अंदर जो हमारी पिक्सल की वैल्यू है इमेजेस की, हम उन्हें स्टैंडर्डाइज कर लेंगे। तो उसके लिए सिंपल आपको भी पता है कि हम किस तरीके से कर सकते हैं। हमें बेसिकली स्केलिंग करनी होगी। इस वक्त हम एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच के साथ डिवाइड करेंगे क्योंकि हमारा ऑफसेट जो है वो माइनस वन है। पहले हमारा ऑफसेट होता था ज़ीरो से वन, इस वजह से हम दो सौ पचपन पे डिवाइड करते थे। ये जो मॉडल है मोबाइल नेट वर्जन टू, ये माइनस वन से वन के दरमियान इमेजेस लेता है, इस वजह से हम इसको एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच पे डिवाइड कर रहे हैं इमेज को, और ऑफसेट की वैल्यू माइनस वन रख रहे हैं। अब मैं आपको यही चीज़ जो पिछली नोटबुक के अंदर मैंने आपको दिखाई थी, I can actually show you. Let me see, हमारे पास यहाँ पे स्केलिंग के अंदर जब हमने डेटा को स्केल किया था ड्रॉप आउट से भी पहले, data augmentation and it was uh, yes here. तो हमने क्या किया था, यहाँ पे ये ज़ीरो से वन के दरमियान हर पिक्सल की वैल्यू को ले आए थे, इस वजह से दो सौ पचपन पे डिवाइड किया था। अब जो काम हम इस जगह पे करेंगे, ये model mobile net version two का मॉडल माइनस वन से वन के दरमियान पिक्सल्स की वैल्यू को काउंट करता है। That is why we have to use the rescaling method from T F keras, और उसके अंदर ऑफसेट भी हमने देना है और एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच भी देना है, ठीक है। अब इसको रन करने से हमें क्या होगा, हमारे पास जो इमेजेस हैं वो नॉर्मलाइज हो जाएंगी, एक पिक्सल्स की वैल्यू एक स्केल में आ जाएंगी माइनस वन से वन के दरमियान, ठीक है। अब हमने क्या करना है, बेसिकली हमने बेस मॉडल बनाना है, और बेस मॉडल बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पिछले मॉडल के अंदर मैं अगेन उसे ओपन कर लेता हूं ताकि आपको कंपैरिजन बता सकूं। इस मॉडल के अंदर हमने जब मॉडल बनाया था तो ये सारे काम किए थे। Model is equal to sequential, पहली लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, चौथी लेयर, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, यहाँ पे क्या है, simple T F dot keras dot applications dot mobile net version two, यहाँ से इमेज की शेप दे दी हमने, और हमने टॉप जो है यानी कि जो मॉडल का हेड है जिसने चीज़ें प्रिडिक्ट करनी है उसको हमने फॉल्स कर दिया, यानी कि मॉडल सारा ले आओ, फाइनल लेयर ना लेके आना मोबाइल नेट की, ठीक है, सारा मॉडल ले आओ, फाइनल लेयर ना लेके आना। और फिर हमने क्या किया, उसको कहा कि इमेज नेट के जो वेट वेट्स हैं, यानी कि मोबाइल नेट वर्जन टू के अंदर जो इमेज नेट वाले वेट्स हैं ना, राइटिंग बाइनरी वेट्स जो न्यूरल नेटवर्क के होते हैं, उन्हें ले आना। सो, ये तीन काम करने से हमारे पास एक मॉडल आया, बेस मॉडल, और ये base model will actually be downloaded, और इस बेस मॉडल के इमेज नेट के वेट्स आपके पास अब डाउनलोड हो रहे हैं, ठीक है। और अगर आप गौर करें ये कहाँ से आए हैं, तो ये यू आर एल है आपके सामने, तो you can see कि मोबाइल नेट वर्जन टू है आपके पास, मोबाइल नेट वर्जन टू के वेट्स हैं, T F dim ordering, T F kernels, और वहाँ पे जो हमारे पास टॉप एच फाइव फाइल है, ये एच फाइव फाइल क्या होती है, ये बेसिकली एक फाइल फॉर्मेट है similar to C S V, लेकिन इसके अंदर बहुत ज़्यादा डेटा आ जाता है छोटी फाइल के अंदर। तो हमारे पास तकरीबन नौ एम बी का एक मॉडल डाउनलोड हो गया, which is automatically applied as a pre trained model inside mobile net version two of from TensorFlow. जैसे हमने इसको रन किया, now you can actually do something जो हमारे पास यहाँ पे है। The feature extractor converts each one sixty by one sixty by three image to five by five ज़रा बारह सौ अस्सी ब्लॉक ऑफ फीचर्स, और ये काम हम कर रहे हैं इस मॉडल की वजह से। And here we are converting that image और फीचर को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, एंड then base model को ट्रेनेबल को फॉल्स कर दिया कि हम बेस मॉडल को ट्रेन नहीं कर रहे, हमने जो चीज़ ट्रेन करनी है वो सिर्फ हेड को ट्रेन करना है। जब मैंने इसके रन किया, अब हमारे पास क्या होगा, मॉडल की समरी आ गई। ये है जी मॉडल की समरी, मैं इसको ओपन करता हूँ एंड बिलीव मी, ये मॉडल अगर आप खुद ट्रेन करने बैठेंगे you can not do it. क्यों? क्योंकि ये एक लेयर, ये दो लेयर, अब ये लेयर्स गिनते जाएं, चेक करें, ये सारी की सारी लेयर्स न्यूरॉन्स हैं और डिफरेंट किस्म की मैथमेटिकल इक्वेशंस इनके अंदर यूज़ हुई हैं, और ये इतने हैवी डेटा सेट पे मॉडल पूरे का पूरा ट्रेन हुआ है which is already available for you. तो किसी ने बहुत मेहनत करके मोबाइल वर्जन नेट टू के बंदे ने इसको बनाया, एंड एट the end आपके पास जो टोटल पैरामीटर हैं वो हैं तकरीबन दो मिलियन के करीब, but if you look into the layers you have a lot of layers here, ठीक है। तो ये है जनाब आपका मॉडल। और हमने क्या किया है, अगर आप गौर करें मॉडल के एंड पे जो एक लेयर होती है वो हमने यहाँ से निकाली हुई है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे इसको हमने फॉल्स बोल दिया था, ठीक है। सो होपफुली आप समझ पा रहे हैं। अब हम आगे चलते हैं, मॉडल हमारे सामने आ गया। Now हम क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन का हेड डालेंगे। अब हमने बताना है कि ठीक है यार तू ट्रेन हुआ होगा किसी भी चीज़ों पे, अब काम क्या करना है, मॉडल को बताना है कि एट the end तुमने ये प्रेडिक्ट करना है। क्या प्रेडिक्ट करना है, हमारी binary classification on cats and dogs. वो मॉडल जिस पे भी ट्रेन हुआ है, now we are going to actually modify the head of that model, यानी कि लास्ट लेयर को। और अगर आप चेक करें, हमने ग्लोबल एवरेज पूलिंग लेयर लगाई लास्ट पे, ठीक है, और हमने यहाँ पे इस लेयर के अंदर ग्लोबल एवरेज लेयर के अंदर फीचर बैच भी दे दिया, एंड एट the end हमने फीचर बैच को यहाँ पे प्रिंट कर लिया। Now you will see कि हमने प्रेडिक्शन की लेयर यहाँ पे लगाई T F dot keras dot dense, और यहाँ पे इसको भी फीचर बैच एवरेज के अंदर ऐड कर दिया, एंड here you go, ठीक है। एंड एट the end हमारे पास अगर आप गौर करें, यहाँ पे जनाब हमारा पूरे का पूरा इनपुट है और ये हमारा ऑगमेंटेशन है, ये प्री प्रोसेसिंग की लेयर आ गई, ये हमारे पास बेस मॉडल आ गया, और ये हमारे पास जो लेयर्स हमने एंड पे बनाई थी वो हमने ऐड कर दी, ड्रॉप आउट भी ऐड कर दिया और आउटपुट्स की प्रेडिक्शन लेयर भी ऐड कर दी। सो एट the end हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे, model is equal to T F dot keras dot model, inputs और आउटपुट्स, ठीक है। अब हमने क्या किया, इनपुट्स जो थी हमारे पास वो सारी ये हैं और आउटपुट्स जो हमारे पास हैं वो सारी की सारी एक्स वाली हैं, यानी कि ये जितना भी काम हमने किया है, एक्स डाटा ऑगमेंटेशन सबसे पहले होगी हमारी तस्वीरों की, फिर प्री प्रोसेस होंगी, फिर वो बेस मॉडल जो हमने बनाया था उनसे वो यूज़ किया जाएगा, ट्रेनिंग नहीं करेगा वो, सिर्फ यूज़ होगा। Then हम उसी चीज़ के एट the end जो हमारे पास एक ग्लोबल लेयर आएगी उसको लगाएंगे और point two percent over fitting को, यानी कि ट्वेंटी परसेंट डेटा जो है हमारा उसको ऑफ कर देंगे, तो एट the end हमारे पास आउटपुट लेयर आएगी। सो, यहाँ पे हमने मॉडल को अपडेट कर दिया by using these different layers. तो ये ईच लेयर या ईच मेथड जो है हमारे पास एज अ लेयर आएगा, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ तो ये हमारा मॉडल आ गया। अब अगर आप मॉडल की समरी देखें ना, तो यहाँ पे आपको नजर आएगी एक चीज़ which is this one, dense layer and at the end आ रही है, ड्रॉप आउट भी आ रही है, ग्लोबल एवरेज पूल लेयर भी आ रही है। ये चार लेयर्स हमारी हैं और ये मोबाइल नेट वर्जन यहाँ तक ट्रेन हुआ है, यानी कि ट्रेनिंग के बाद हमने चार लेयर्स अपनी डाल दी हैं, मॉडल उनका एंड वाली लेयर्स अपनी डाल दी हैं। यहाँ तक क्लियर होगी बात। अब देखिएगा, मैं मॉडल के अगर ट्रेनेबल वेरिएबल्स देखूं तो हमारे पास दो हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि ट्रेनेबल वेरिएबल्स दो हैं, कैट्स एंड डॉग्स, ठीक है। अब हम देखते हैं जनाब हमारे पास बेसिकली ये वाली कमांड मेरे पास रन नहीं कर रही because of something. इसको अगर मैं रन करूंगा तो मेरे पास पाई डॉट इंस्टॉल होना ज़रूरी है। सो, अगर मैं इस मॉडल को प्रिंट करना चाहूँ, let me run this here, py dot, अगर ये मेरे पास इंस्टॉल हो जाती है पाई डॉट, तो ये मेरे पास मॉडल की पूरी की पूरी शेप भी आ जाएगी कि किस तरीके से मेरे पास मॉडल ट्रेन हुआ है। Let's see, अगर ये अब चलता है, मैंने कर तो लिया है but I think I need to restart the kernel, I don't want to do that, तो इसी वजह से मैंने इसको कमेंट आउट किया हुआ था। ओके, अब हम क्या करेंगे, मॉडल को कंपाइल करेंगे। हमारा लर्निंग रेट हमने यहाँ पे रखा है point zero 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 one, यानी कि हर दफ़ा इतना लर्न करेगा ये मॉडल, ठीक है। और ऑप्टिमाइज़र हमने यूज़ किया एडम, ठीक है, लर्निंग रेट वहाँ पे दे दिया। फिर हमने बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी यूज़ किया because we are using this binary class classification. Logits को हमने ट्रू कर दिया, आप इसको फॉल्स करके भी देख सकते हैं, लेकिन मैंने इसको ट्रू रखा हुआ है। मैट्रिक्स हमारे पास है जनाब, थ्रेशोल्ड जीरो, नेम एक्यूरेसी हमने बता दिया, ठीक है। मैं इसको मॉडल को कंपाइल करता हूँ, ठीक है। अब हमारे पास अगर आप गौर करें, वार्निंग उसने दिया at this time the version two point one one optimizer T F Gauss keras dot Adam run slowly on M one Max, please use the legacy Keras optimizer instead located at this one. तो अब उसने मुझे बोला कि यहाँ पे डॉट लेगेसी डाल दो, समथिंग लाइक this, क्योंकि मैं एम वन मैक यूज़ कर रहा हूँ, but I am not gonna do that. Reason ये है कि अगर मैं इसको रन करूँगा तो आप लोगों के लिए मसला होगा। तो मैंने ये नीचे एम वन यूज़र्स के लिए सेपरेट मैंने इसको कोड को लिखा हुआ है। तो मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, इसको कमेंट इन करता हूँ, मैं सिंपली इस चीज़ को रन करता हूँ। आपने एनवीडिया या बाकी लोगों ने ये वाला यूज़ करना है, मैं इसको यूज़ करता हूँ। ये मैंने यूज़ किया, there is no warning now. अब मैं क्या करूँगा, दस ईपॉक्स के ऊपर ट्रेन करूँगा। पहले इसने एक इशारिया छिहत्तर सेकेंड लिए थे, इमेजिन करें ओनली एक इशारिया छिहत्तर सेकेंड दस ईपॉक्स पे ट्रेन करने के लिए। Let's see, initiate epochs. अब चलते हैं आगे। ये हमारे पास initial loss and initial accuracy है, ठीक है। हमने अभी इन इसको बोलते हैं इन हमने एक मॉडल को तैयार किया है, ठीक है, स्टार्टिंग एक्यूरेसी और उनको हमने रखा है। तो ये पहला काम इनिशियल ईपॉक्स जो हमने दस रन करने हैं उनके लिए हमारे पास वैलिडेशन डेटा सेट के लिए लॉस एंड एक्यूरेसी जीरो से स्टार्ट किया हमने, ठीक है। तो बेसिकली अभी मॉडल नहीं रन किया, सॉरी फॉर that, और क्योंकि मॉडल हमारा यहाँ पे रन होना है। अब हमने यहाँ पे इनिशियल ईपॉक्स दिए हुए हैं दस, मॉडल डॉट फिट करेंगे और let's see हमें टाइम कितना लगता है। मैं इसको परसेंट परसेंट टाइम भी रख देता हूँ और let's see हमारे पास एक्यूरेसी कितनी आती है इसके बाद, क्योंकि मेरे पास जब मैंने इसे रन किया था it took a lot of time. Verbose मैं इसकी कर देता हूँ ज़ीरो ताकि मेरे पास कुछ भी यहाँ पे शो ना हो, only it it should show something जब मेरे पास एट the and कोई काम हो जाए।
It's happening because मेरे पास जो M one G P U है उसके अंदर ये बेसिकली सही तरीके से काम नहीं करता, बट we will see. तो अब मैंने अपना मॉडल जो है यहाँ पे रन किया जो प्री ट्रेंड मॉडल है, एंड we will see कि हमारे पास एक्यूरेसी कितनी आती है। मैं आपको पिछली नोटबुक जो मैंने पहले रन करके रखी हुई थी उसके बारे में दिखा देता हूँ कि आपके पास जो एक्यूरेसी आएगी it should be something like this. और आप एक्यूरेसी चेक करें जनाब मॉडल की, ये वैलिडेशन एक्यूरेसी है, ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी है, ये भी ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन लॉस है, और ये हमारे पास बेस मॉडल की बात हो रही है। समझ आई बात की? Let's see अभी तक ये रन हुआ कि नहीं। यस, ओके जी। तो यहाँ पे अगर चेक करें, हमने मॉडल को रन किया, बेस मॉडल को सिर्फ हेड चेंज किया था, और अब मैं आपको दिखाता हूँ मैजिक। मैंने अब प्लॉट की accuracies and validation and training accuracy. अब यहाँ पे चेक करें जनाबे वाला आप, one two think it's fine. ये है जी हमारी ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी। ये जा रही है ट्रेनिंग एक्यूरेसी की कर्व और एट the end नब्बे फीसद से ऊपर है। चेक करें ज़रा, ये तकरीबन नब्बे फीसद के करीब है और ये तो है ही पचानवे से भी ऊपर। तो अगर मैं एक्यूरेसीज अपनी देखना चाहूँ, you can see that कि आपकी एक्यूरेसी अच्छी खासी यहाँ पे आई हुई है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे इस एक्यूरेसी को प्रिंट भी करना चाहें, you can do that one as well. तो मैं अगर यहाँ पे print final validation and test accuracy, तो ये चेक करें जी, हमारे पास वैलिडेशन एक्यूरेसी है पॉइंट नाइन फाइव, यानी कि ninety five percent validation accuracy है। जस्ट इमेजिन करें कि हमने क्या किया है, मोबाइल नेट वर्जन टू को यूज़ किया बेस मॉडल पे, नाइन्टी फाइव परसेंट एक्यूरेसी हमारे पास आ रही है, ठीक है। अब अगर आप एक और काम देखें यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे ट्रेनिंग आना था, sorry for that, print training and validation accuracy.
तो जनाबे वाला जो ट्रेनिंग एक्यूरेसी है वो भी नाइन्टी सिक्स आ रही है एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी भी हमारे पास तकरीबन नाइन्टी सिक्स आ रही है, जो फाइनल है मेरे पास नाइन्टी फाइव समथिंग और ये नाइन्टी सिक्स, ठीक है। सो ट्रेनिंग और वैलिडेशन एक्यूरेसी में थोड़ा सा फ़र्क है, बट अभी सिर्फ और सिर्फ हमने बेस मॉडल को उठाया, लास्ट वाली चार लेयर चेंज की थी, सिर्फ लास्ट वाली। एक्यूरेसी कितनी आई? नाइन्टी सिक्स परसेंट के करीब। और पिछले मॉडल को याद करें जिसमें हमने mobile net version two use नहीं किया था, we just use something different, तो हमारी रोजेज़ की जो एक्यूरेसी कितनी आ रही थी? सिक्सटी परसेंट के करीब, सेवेंटी परसेंट के करीब। तो बीस फीसद भी अगर इंक्रीज हो जाए, it's a big thing. अब आपको फाइन ट्यूनिंग के बारे में बताता हूँ। सिर्फ हेड चेंज नहीं करना, आपने आधा मॉडल या एंड वाली कुछ ज़्यादा लेयर्स को चेंज करना है, यानी कि ट्रेनिंग कहाँ से स्टार्ट करनी है, हेड से भी नीचे से, यानी कि आधे से ज़्यादा मॉडल को आपने ट्रेन करना है फाइन ट्यूनिंग के थ्रू। अब हम वो देखते हैं और उससे फ़र्क देखेंगे। ये नंबर याद रखिएगा। अब फाइन ट्यूनिंग क्या करते हैं, सबसे पहले तो हमने जो लेयर हमने फ्रीज की थी, ट्रेनेबल को फॉल्स किया था, उसको हम ओके करवाते हैं कि बेस मॉडल को ट्रेनेबल बना दो। Then हमने क्या किया, हम यहाँ पे नंबर ऑफ लेयर्स देखते हैं कौन सी है और हमने फाइन ट्यूनिंग कहाँ से स्टार्ट करनी है, ठीक है। हमारे पास टोटल लेयर्स हैं एक सौ चौवन, बेस मॉडल की टोटल लेयर्स एक सौ चौवन है and we have to train from hundredth layer या एक सौ बीस लेयर। तो एक सौ चौवन में से सौ आपकी निन्यानवे चल जाएंगी पिछली लेयर्स, सौवीं से आगे आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम वहां से फाइन ट्यून करना स्टार्ट कर देंगे। फाइन ट्यूनिंग का मतलब यह है कि एक सौ चौवन की चौवन लेयर्स नहीं हम ले रहे, हम सौ लेयर्स इस मॉडल की ले रहे हैं, बेस मॉडल की, और अपने फाइन ट्यूनिंग जो है वो हंड्रेड लेयर्स के बाद स्टार्ट कर रहे हैं। मैं इसको रन करता हूँ। अब हम कंपाइल करेंगे उसी तरीके से मॉडल को, और ये मॉडल की समरी आ गई हमारे पास and it will be little bit different than the previous one. और उसकी रीज़न भी यही है कि हम जहाँ से ट्रेन कर रहे हैं, now you will see the change there. कैसे चेंज आएगी, हम क्या करेंगे, हम मॉडल के ट्रेनेबल वेरिएबल्स निकालते हैं। नाउ दो हज़ार छप्पन, पहले हमारे पास सिर्फ दो थे। अब हम इसको कंटिन्यू करते हैं और इनिशियल ईपॉक से रन करेंगे। हमारे पास जो दस ईपॉक्स हैं उन पर रन करेंगे और फाइन ट्यून ईपॉक्स जो हैं उसके बाद रन करेंगे। सो, हमारे पास इनिशियल ईपॉक्स भी दस हैं, फाइन ट्यून ईपॉक्स भी दस हैं। Then we will see कि ये किस तरीके से हमारे पास काम करता है। और यहाँ पे हम हिस्ट्री ऑफ फाइन, यानी कि ये जो मॉडल है इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद ट्रेन का हमने डेटा सेट दे दिया, ईपॉक्स टोटल ईपॉक्स दे दिया which is initial plus fine tune. Initial पहले दस थे, दस ये हो गए। Initial epochs history dot epoch वहीं से स्टार्ट करें। वैलिडेशन डेटा जो है हमारे पास ये आ गया, वर्बोस इसकी मैंने वन रखी है because I want to show you कि ये कैसे काम करता है। एंड here you go, मैं इसे रन करता हूँ and it's starting training now.
अगर आप गौर करें यहाँ पे, अब आपके पास ये मॉडल खुद से ट्रेन हो रहा है and it's taking a lot of training parameters और फाइन ट्यूनिंग के parameters, and at the end it will show you different results than the previous one. इतना कोई ख़ास बड़ा फ़र्क नहीं आएगा, but still you can see a big change. और अगर आप चेक करें यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स जो हैं वो रन कर रहे हैं, ठीक है। लें जनाब, बारहवां ईपॉक स्टार्ट हो गया यहाँ से, it's taking all the trainable parameters. ये आपके पास तेरहवां ईपॉक स्टार्ट हो गया। फाइन ट्यूनिंग बहुत आला चीज़ है, इस पर टाइम ज़्यादा लग रहा है। आपने देखा होगा पहले टाइम हमारा लगा था साढ़े दस पंद्रह सेकेंड, और अब कितना ज़्यादा टाइम लग रहा है because we are training the model in in heaviest way I would say. पंद्रहवां epoch start हो गया। टाइम काउंटर मैंने नहीं लगाया, तो we will actually find the time by just minimizing the initial epoch and the last epoch. तो ये चला है जनाब अठारह सैंतालीस बीस, क्योंकि मेरे पास जर्मन टाइम आ रहा है, तो सैंतालीस अठारह सैंतालीस पे ये चला है। और ये जनाबे वाला it's still running but not showing anything for now. यहाँ पे आपके पास ये जो आ रही है ना line C, it is showing के रन कर रहा है। यहाँ पे भी अगर आप देखें it is showing के आपके पास मॉडल रन कर रहा है फाइन ट्यून होने के बाद। सत्रहवां ईपॉक है जी ये, एंड now it's finished. ये अठारह अड़तालीस यानी कि एक डेढ़ मिनट लगा है इस मॉडल को रन करने में मेरे पास, क्योंकि हैवी सिस्टम है, and if you don't have heavy system it may take around thirty minutes और थर्टी फाइव मिनट्स। सो अब हम क्या कर रहे हैं, मैंने अब एक्यूरेसी को यहाँ पे प्रिंट करना है और अपने पास दोनों चीज़ों को मिला के देखना है कि किस तरीके से हमारे पास ये एक्यूरेसीज वगैरह आती हैं। लुक जनाब, आ देखो भाजी, आपके पास ये आ गया जनाब validation accuracy which is showing you a straight line. इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपका ट्रेनिंग चल रहा था क्योंकि हमने ड्रॉप आउट की लेयर लगाई है, और वैलिडेशन शुरू से ही अच्छी खासी थी because we have added this drop out layer. थोड़ा सा अंडर फिट है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे आके सेट हो गया फाइन ट्यूनिंग के फ़ौरन बाद, और यहाँ पे भी फाइन ट्यूनिंग के फ़ौरन बाद लॉस जो है वो आपका सेट हो गया। ये फाइन ट्यूनिंग की लाइन है, यानी कि लास्ट वाले जो आपके पास लेयर्स थी उनकी वजह से ये चीज़ आ रही है। और अगर आप आप देखें को आपके पास जो टेस्ट टेस्ट डेटा सेट पे हम बाद में देखते हैं, print the training and validation accuracies of the fine tune model.
हाँ जी, क्या हाल है जी? ट्रेनिंग एक्यूरेसी आपकी निन्यानवे फीसद है, टेस्टिंग वैलिडेशन एक्यूरेसी अट्ठानवे फीसद है। कितना बड़ा लूप आ गया, कितना बड़ा आपके पास चेंज आया है। अब ये है जी फ़ायदा फाइन ट्यून्ड मॉडल्स का जो ऑनलाइन अवेलेबल है। अब मुझे बताएं, जो रिसेंटली आपने काम किया है image classification का पैडी डिजीज़ डिटेक्शन के ऊपर, या कोई भी आपने काम किया है, अगर आप transfer learning यूज़ करें तो आपकी एक्यूरेसी कितनी बढ़ सकती है? Just imagine. N L P के टास्क में अगर आप ट्रेंड मॉडल यूज़ करें, you can do whatever you want to do. Believe me, अगर आप fine tuned model, pre trained models, ये प्री ट्रेंड मॉडल्स ही है ना जो transfer learning के अंदर यूज़ हो रहे हैं, जनरेटिव डिफरेंट होगा थोड़ा सा, लेकिन pre trained models can give you really high accuracy. Proof ये आपके सामने है, कहाँ से पचानवे था, तिरानवे चौरानवे था, यहाँ पे अट्ठानवे तक हो गया। अभी ये क्योंकि ये पहले इतना एक्यूरेट है, कितना और अच्छा हो जाएगा, समझ रहे हैं ना बात। तो अब हम अगर टेस्टिंग डेटा पे देखें, so we can actually evaluate the data on test data जो हमारे पास था। इसको रन करता हूँ, टेस्टिंग एक्यूरेसी अननोन के ऊपर सत्तानवे परसेंट है, अननोन डेटा के ऊपर, टेस्टिंग डेटा के ऊपर जिसका पता ही नहीं था डेटा को, ठीक है। So this is how you can actually calculate the testing accuracy. और आप जो है अपनी इमेजेस को यहाँ पे रिट्रीव भी कर सकते हैं, and this is how you can actually predict. तो ये हमने प्रेडिक्ट करके लेबल लगाए हैं लास्ट कोड से, कैट्स कैट्स हैं, ये भी कैट है, ये भी कैट है, कहीं पे आपको मिस क्लासिफिकेशन नहीं नजर आएगी। ये डॉग है तो डॉग्स हैं, ये भी डॉग है, ये भी डॉग है। सो समरी क्या है, प्री ट्रेंड मॉडल्स जो हैं, it can they can help you to build a really nice machine learning model based on your context. मसला यही है एक छोटा सा कि आपको सेम फील्ड वाला मॉडल लेना होगा। सो, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये दो काम जो आज मैंने आपको दिखाए हैं transfer learning के, इनको ज़रूर देखें, because you have to do these things in future. और अगर आप केगल के कंपटीशन में इन इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आगे चलेंगे ना, you can get accuracy even more than ninety seven ninety five percent, which can give your spot on leader board in in the first five और first ten people. So इंशाल्लाह अभी आने वाले लेक्चर्स के अंदर और भी जनरेटिव ए आई को भी हम देखने वाले हैं। अगर आप कहते हैं तो जनरेटिव ए आई की झलक आज भी आपको मैं दिखा सकता हूँ, but we will see also in in the next lecture. ठीक है जी, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, ये तीन काम कर दें, बहुत फ़ायदा होगा आपको। समझ गए हो ना, समझ गए हो ना यार, इतनी मेहनत होती है लेक्चर्स वगैरह को तैयार करने की। So please do this favour, like, share and subscribe this video.